साथियों, आरोप ये हैं, ये जो कमिशन के पैसे उगाए जाते थे, ये कॉंग्रेस पार्टी के खाते में गए हैं, इसलिए बली भाती की चर्चाएं यहां हो रही हैं, अब कहने वाले कहते हैं, कि शराब गोटा लेके पैसे की इसी मारा मारी में, यहां धाई धाई साल, मुख्यमंत्री पत्पाला फॉर्मुला लागू नहीं हो पाया, 36 गड़ के मेरे भाईयों भेनों, आपको एक बात जरूर याद रखनी होगी, कॉंग्रेस पार्टी के लिए 36 गड़ एक ATM की तरह है, अब आप समझ पाएंगे, कि आखिर कर, बीते तीन चार वर्षों में, जो चुनाव देश में हुए, उसमें कॉंग्रेस अपने 36 गड़ के नेताओं को क्यों जिम्मेदारी देता था, और गोटा लेक गपले के अरोप, सिर्फ शराब्त की सिमित नहीं है, यहाँ, ऐसा कोई भी भाग नहीं, ऐसा कोई काम नहीं है, जो संदे के गेरे से बाहार है, कोल माफिया, सेंड माफिया, लेंड माफिया, न जाने कैसे कैसे माफिया, यहाँ फलफुल रहे हैं, हर घर तक सुद्ध पेजल पहुचाने के अभियान, जल जीवन मिशन तक को इन्होंने नहीं छोड़ा, यहाँ सूबे के मुखिया से लेकर तमाम मंत्रियों और अधिकारियों तक, पताने कौन कितने लोग हैं, जिन पर गोटाले के गंबीर से गंबीर आरोप लगते रहे हैं, आज 36 गड़ सरकार, कॉंग्रेस के करप्षन और कुशासन का मोडिल बन चुकी है, इसलिए ही, आज 36 गड़ से चारों तरफ, हर कौने से, हर जुबां से, एक ही आवाज उठ रही है, एक ही आवाज चुनाई दे रही है, एक ही आवाज गुंज रही है, बदल वो, बदल वो, ये दारी कॉंग्रेस के सरकारलब बदल वो, साथ यों, 36 गड़ में, बीते चार साल में जो कुछ हुआ, इससे फिर सिद्ध हुआ है, कि कॉंग्रेस के कौर कौर में करप्षन है, करप्षन के बिना, कॉंग्रेस सांस भी नहीं ले सकती, करप्षन कॉंग्रेस की सबसे बड़ी विचारदारा है, जब मैं कहता हूँ कि कॉंग्रेस, करप्षन की, कमिशन खोरी की गारंटी है, तो कुछ लोग नाराज हो जाते हैं, वे मोदी को भला बुरा कहना शुरू कर देते हैं, इनकी नाराज की इस बात का प्रमाण है, कि हमारी सरकार, सही दिशा में आगे बढ़ रही है, क्योंकि देश ने यही दाईत्व मुझे दिया है, अर शलिए जिनके दामन पर दागदार है, वे आज एक साथ आने की कोशिश कर रहे हैं, जो एक दूसरे को पानी पी, पी कर कोशते थे, वे आज साथ आने के बहाने खोजने लगे हैं, उनको लगता है, कि ऐसा करने से, वे मोधी को डरा पाएंगे, मोधी को डिगा पाएंगे, देश के हर ब्रस्टाचारी को, एक बात कान खोल कर सुनने नी चाहिए, वे, वो, वो अगर ब्रस्टाचार की गारंटी है, तो मोधी, ब्रस्टाचार पर कार्यवाई की गारंटी है, जिसने गलत किया है, वो बचेगा नहीं, और ये कहने की हिम्मत मैं इसलिए अगर रख रहा हूँ, क्योंकि मेरे पाथ जो कुछ भी है, वो आपका दिया हुआ है, वो देश का दिया हुआ है, ये लोग मेरे पीछे पढ़ेंगे, मेरी कब्र खोधने की दमकी दे देंके, मेरे खिलाब साजी से रचेंगे, लेकिन उने पता नहीं है, जो डर जाय वो मोधी नहीं हो सकता,